Maharashtra में विधानसभा चुनाव के ऐलान से पहले महाविकास अघाड़ी में शामिल Congress तैयारियों में जुटी है। सोमवार 14 अक्टूबर को दिल्ली में Congress आलाकमान ने राज्य के नेताओं के साथ बैठक की। इस दौरान हरियाणा में मिली हार का असर भी देखा गया। सूत्रों ने बताया कि Congress नेतृत्व ने maharashtra के अपने नेताओं को अति आत्मविश्वास से बचने के निर्देश दिए हैं। Congress नेतृत्व ने maharashtra में राजनीतिक स्थिति, सीट बंटवारा, घोषणा पत्र आदि को लेकर प्रदेश Congress के वरिष्ठ नेताओं के साथ 3 घंटे तक मंथन किया। इसके बाद प्रभारी रमेश चेन्नीथला ने कहा कि सीएम का फैसला चुनाव के बाद होगा। अगले कुछ दिनों में सीट बंटवारे को अंतिम रूप दिया जाएगा। बता दें कि MVA में यहां Congress के साथ शरद पवार की एनसीपी और Uddhav Thackeray की शिवसेना यूबीटी शामिल है। शिवसेना यूबीटी सीएम पद पर दावेदारी कर रही है। हालांकि Congress और शरद पवार गुट का कहना है कि चुनाव के बाद फैसला लिया जाएगा। शिवाजी पार्क में दशहरा रैली के दौरान शनिवार 12 अक्टूबर को Uddhav Thackeray गुट के नेता और राज्यसभा सांसद संजय राउत ने कहा, Uddhav Thackeray आपको इसी मैदान में मुख्यमंत्री पद की शपथ लेनी है। एक चिंगारी काफी है मशाल जलाने के लिए और एक मशाल काफी है ज्वाला जलाने के लिए। सीएम पद के सवाल पर जब पूर्व मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray से सवाल किया गया तो उन्होंने रविवार 13 अक्टूबर को कहा, महायुति को पहले अपना सीएम चेहरा घोषित करने दे, फिर हम आपको बताएंगे कि हमारा सीएम चेहरा कौन है। सरकार में होने के नाते महायुति को पहले अपना सीएम चेहरा घोषित करना चाहिए। आपको बता दें कि आज चुनाव आयोग maharashtra और झारखंड चुनाव की तारीखों का ऐलान कर सकता है। maharashtra में महायुति और महाविकास अघाड़ी दोनों ही गठबंधन अपनी अपनी तैयारियों में है। आपको बता दें कि महाविकास अघाड़ी में शरद पवार की एनसीपी एसपी, Uddhav Thackeray की शिवसेना यूबीटी और Congress शामिल है। वहीं बात करें महायुति की तो बीजेपी के साथ शिंदे गुट की शिवसेना और अजीत पवार की एनसीपी शामिल है। महाविकास अघाड़ी में जहां Uddhav Thackeray चाहते हैं कि चुनाव से पहले ही सीएम चेहरा घोषित किया जाए, तो वहीं शरद पवार और Congress चाहते हैं कि चुनाव के बाद सीएम चेहरे का ऐलान होगा। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।